नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन की अपील, राज्यवासियों को टीका दिलाने में सहयोग करे कंपनियाँ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड में कार्यरत विभिन्न कंपनियों को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि कंपनियाँ सीएसआर फंड के तहत अपने अपने कार्यक्षेत्र में 18 से 45 के लोगों को कोविड 19 का वैक्सीन दिलाने में मदद करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि आज पूरा देश इस महामारी से जूझ रहा है। कोरोना की दूसरी लहर भयावह रही है। राज्य सरकार ने अपने सीमित संसाधनों के साथ इस महामारी का सामना किया और निरंतर कर रही है। सभी को जीवन का अधिकार है। यही वजह है कि राज्य सरकार ने राज्यवासियों के लिए जाति, धर्म और संप्रदाय से ऊपर उठकर सभी को निःशुल्क वैक्सीन की व्यवस्था की है। झारखंड में ब्लैक फंगस के तेरह नए मरीज मिले, कुल तिरसठ। ब्लैक फंगस के संक्रमण का प्रसार राज्य के 18 जिलों तक हो चुका है। बता दें, पिछले 24 घंटे में ब्लैक फंगस के तेरह नए मरीज मिले हैं, जिसमें एक मरीज की मौत भी हो चुकी है। अब तक की बात करें तो राज्य में तिरसठ मरीजों की पहचान हुई है। इसमें सत्ताईस मरीजों में जहां ब्लैक फंगस की पुष्टि हो चुकी है, वहीं छत्तीस संदिग्ध हैं, उनका उपचार किया जा रहा है। जबकि राज्य में अब तक ब्लैक फंगस से नौ मरीजों की मौत भी हो चुकी है। बता दें, ये सभी मरीज RIMS, Medica, TMH Jamshedpur, MGM Jamshedpur, Rampyari super specialist hospital Ranchi में एडमिट हैं। शिक्षक संघ ने ऑनलाइन कक्षा बंद करने का आग्रह किया। झारखंड राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने शिक्षा सचिव से सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों की ऑनलाइन कक्षा फिलहाल बंद करने का आग्रह किया है। संघ ने आशंका जताई कि ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मोबाइल के प्रयोग से कोरोना संक्रमण का खतरा हो सकता है। बता दें, संघ ने शिक्षा सचिव को लिखे पत्र में कहा कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले अधिकांश विद्यार्थियों के घर में एक ही मोबाइल हैं। ऐसे में पूरा परिवार इसका इस्तेमाल करता है। कई अभिभावक कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। ऐसे में यदि बच्चे को मोबाइल का इस्तेमाल करना पड़े तो संक्रमण का खतरा बढ़ सकता है। अधिकांश अभिभावक घर से बाहर जब काम के लिए जाते हैं तो मोबाइल लेकर निकलते हैं। कोरोना से मरने वालों को पीएमजेजेवाई के तहत दो लाख का बीमा। स्वास्थ्य विभाग के वरीय आईईसी पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि राज्य में कोरोना से मारे गए आम लोगों के परिजनों को भी सरकार बीमा राशि के भुगतान को लेकर काम कर रही है। इसके तहत प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत दो लाख का भुगतान किया जाएगा। बता दें, इस योजना के तहत ऐसे 113 लोगों को चिन्हित किया गया है। इन्हें दो लाख का भुगतान कराने की कार्रवाई चल रही है।
सीएम हेमंत का बड़ा हमला, पीएम हमसे बात करके अपनी टीआरपी बढ़ाते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक दफा फिर केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। बता दें, गुरुवार को निजी न्यूज चैनलों से बातचीत में उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने संकट की घड़ी में राज्यों को उनके हालात पर छोड़ दिया है। उन्हें ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पॉलिटिक्स टीआरपी के लिए राज्यों के मुख्यमंत्रियों से फोन पर बात करते हैं। उनके समक्ष मुख्यमंत्रियों को न तो अपने राज्य की समस्याएं रखने का समय दिया जाता है, न ही कोरोना संक्रमण को लेकर चर्चा के दौरान प्रधानमंत्री की ओर से स्पष्ट समाधान बताया जाता है। झारखंड में बिना परीक्षा दिए प्रोन्नत होंगे नौवीं व ग्यारहवीं के विद्यार्थी। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं व ग्यारहवीं कक्षाओं के बच्चे बिना परीक्षा दिए वर्तमान शैक्षणिक सत्र 2021-22 में अगली कक्षाओं में प्रोन्नत कर दिए गए हैं। बता दें, नौवीं कक्षा के लगभग चार लाख तीस हज़ार तथा ग्यारहवीं कक्षा के तीन लाख बीस हज़ार बच्चे दसवीं तथा बारहवीं कक्षा में प्रोन्नत किए गए हैं। बता दें, राज्य सरकार ने गुरुवार को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इससे पहले कक्षा एक से आठ के सभी बच्चे बिना वार्षिक मूल्यांकन के अगली कक्षाओं में प्रोन्नत किए गए थे। झारखंड में टीकाकरण में बेहतर करने पर पंचायतों को मिलेगा पाँच से बीस लाख तक का पुरस्कार। मंत्री। झारखंड के श्रम नियोजन व प्रशिक्षण सह कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि टीकाकरण में अग्रणी भूमिका निभाने वाले पंचायतों को पुरस्कृत करेंगे। स्थानीय विधायक सह मंत्री ने इसके लिए चार प्रकार की श्रेणी का निर्धारण किया है। बता दें, वैक्सीनेशन के शत प्रतिशत लक्ष्य को पूरा करने वाले पंचायत को संबंधित मुखिया की अनुशंसा पर 20 लाख तक की योजना अपनी निधि से देंगे। दूसरे स्थान पर रहने वाले पंचायत को 15 लाख, तीसरे को 10 लाख और चौथे को 5 लाख रुपए का आवंटन दिया जाएगा। बता दें, श्रम मंत्री गुरुवार को वर्चुअल रूप से कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। वैक्सीन लेने में बरते सावधानी, रांची उपायुक्त। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने जिलावासियों से कोविड नाइन्टीन का टीका लगवाने में सावधानी बरतने की अपील की है। उन्होंने कहा कि जिस टीके का वह पहला डोज ले चुके हैं वही टीका दूसरे डोज में भी लगवाना है, इसका विशेष ध्यान रखें। अगर वैक्सीन का टीका कोई भी व्यक्ति लगाते हैं तो चार से छः सप्ताह के बाद वह वैक्सीन की दूसरी डोज ले सकते हैं। अगर कोविशील्ड का टीका कोई व्यक्ति पहली डोज में लेते हैं तो 12 से 16 सप्ताह में वह कोविशील्ड की ही दूसरी डोज ले सकते हैं। कोविड के पचासी प्रतिशत संदिग्धों में बीपी, तिरासी प्रतिशत में शुगर व ग्यारह प्रतिशत में टीबी के लक्षण। झारखंड में ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड के पचासी पॉइंट पाँच प्रतिशत संदिग्धों में ब्लड प्रेशर, बयासी पॉइंट नौ प्रतिशत में डायबिटीज व ग्यारह पॉइंट दो प्रतिशत संदिग्धों में टीबी के लक्षण मिले हैं। बता दें, इसका खुलासा मंगलवार से राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में शुरू हुए कोविड सर्वेक्षण सह जाँच अभियान में हुआ है।
झारखंड में छह सौ पंचानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में 16 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह हज़ार संतानवे है। भारत में एक लाख उनासी हज़ार पाँच सौ पैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख अठारह हज़ार आठ सौ इक्कीस है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तेईस लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ इकतालीस है। भारत में दो लाख चौंसठ हज़ार एक सौ बयासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में छः सौ पंचानवे नए केस मिले हैं, जो बोकारो से बत्तीस, चतरा दस, देवघर पैंतीस, धनबाद छिहत्तर, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम सड़सठ, गढ़वा तीन, गिरिडीह तैंतालीस, गोड्डा एक, गुमला चालीस, हजारीबाग बयालीस, जामताड़ा अठारह, खूंटी उन्नीस, कोडरमा अठारह, लातेहार पैंतीस, लोहरदगा बाईस, पाकुड़ जीरो, पलामू सैंतीस, रामगढ़ बयालीस, रांची नवासी, साहिबगंज ग्यारह, सरायकेला उन्नीस, सिमडेगा उन्नीस मिले हैं। झारखंड में स्वस्थ हुए मरीज इस प्रकार हैं। बोकारो सौ, चतरा तीस, देवघर तेईस, धनबाद एक सौ उनहत्तर, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम दो सौ, गढ़वा पैंतीस, गिरिडीह छियालीस, गोड्डा तेरह, गुमला एक सौ उनचास, हजारीबाग एक सौ सैंतीस, जामताड़ा बत्तीस, खूंटी चौहत्तर, कोडरमा बहत्तर, लातेहार पचपन, लोहरदगा पैंतालीस, पाकुड़ छत्तीस, पलामू चौंसठ, रामगढ़ तिरासी, रांची दो सौ पचहत्तर, साहिबगंज उन्नीस, सरायकेला चौंतीस, सिमडेगा से सोलह मरीज स्वस्थ हुए हैं। मोदी टू सरकार की दूसरी वर्षगांठ में झारखंड के पाँच हजार गाँव में पहुंचेगी भाजपा। भाजपा नरेंद्र मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल को सेवा के संकल्प के साथ मनाने का निर्णय लिया है। बता दें, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में दूसरी बार यानी सरकार की दूसरी वर्षगांठ तीस मई को है। इस दिन भाजपा अपने सेवा कार्य के साथ पाँच हजार गाँव में पहुंचेगी। भाजपा कार्यकर्ता गांव-गांव पहुंचकर आम लोगों के लिए सेवा कार्य चलाएंगे। बुधवार को भाजपा के प्रदेश पदाधिकारी, कोर कमेटी, सांसद, विधायकों की वर्चुअल बैठक हुई। इसमें कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई। दिव्यांगों के टीकाकरण के लिए विशेष इंतजाम करेगी सरकार। दिव्यांगों के टीकाकरण के लिए सरकार विशेष व्यवस्था करेगी। बता दें, टीकाकरण केंद्रों पर उनके लिए स्पेशल लाइन लगाई जाएगी। झारखंड सरकार ने यह अंडरटेकिंग गुरुवार को हाई कोर्ट को दी है। इसके बाद अदालत ने जनहित याचिका निष्पादित कर दी। याचिका झारखंड विकलांग मंच के अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह ने दायर की थी। रांची के तमाड़ में उद्घाटन से पहले ही गिरा कांची नदी पर बना पुल। रांची के तमाड़ प्रखंड में तीन साल पहले कांची नदी पर बना पुल गुरुवार को भारी बारिश के बीच टूट गया। बता दें, अभी तक अप्रोच रोड नहीं बनने से इसका विधिवत उद्घाटन भी नहीं हुआ था। कांची नदी में अचानक पानी आ जाने से यह पुल धंस गया। बता दें, यह पुल रांची जिले के तमाड़ और सोनाहातू प्रखंड को जोड़ता था। पुल यास तूफान की वजह से राज्य में पिछले 24 घंटे से ज़्यादा समय से हो रही बारिश के कारण टूट गया।
पलामू के चैनपुर में व्हाइट फंगस का पहला मरीज। पलामू जिले में व्हाइट फंगस का पहला मरीज पाए जाने से स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया है। बता दें, शहर के आंख के चिकित्सक डॉक्टर राकेश कुमार के पास चैनपुर प्रखंड के एक बहत्तर वर्षीय मरीज आया था, जिसे तेज बुखार व आंखें फूली हुई थी। उसका जांच कर फंगस की शंका व्यक्त करते हुए चिकित्सक ने रिम्स में रेफर कर दिया है। झारखंड में कोरोना से 30 डॉक्टरों की हुई मौत, किसी भी डॉक्टर को सहायता राशि नहीं मिली। झारखंड में कोरोना से 30 डॉक्टरों की जान गई है। बता दें, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कोविड से मृत 30 डॉक्टरों के नाम जारी किए हैं। सबसे ज़्यादा जमशेदपुर में 10 डॉक्टरों की जान गई है, जबकि रांची में 7 डॉक्टरों की मृत्यु कोविड के चलते हुई है। बता दें, वर्ष 2020 में कोविड ने झारखंड के 20 डॉक्टरों की जान ली थी। इस तरह अब तक कुल मिलाकर कोरोना से राज्य में 50 डॉक्टरों की मौत हुई है। बता दें, आईएमए का कहना है कि इनमें से किसी भी डॉक्टर को अब तक सरकार की घोषणा के अनुसार कोई सहायता राशि नहीं मिली है। कई डॉक्टरों के परिवार विषम स्थिति से जूझ रहे हैं, लेकिन सरकार ने अपनी घोषणा पूरी करने की दिशा में कोई कदम नहीं उठाया है। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि केंद्र सरकार वित्तीय वर्ष 2020-21 में जीएसटी क्षतिपूर्ति के रूप में बकाया राशि पंद्रह सौ इकसठ करोड़ रुपए का अविलंब भुगतान करे। उरांव ने 28 मई को केंद्रीय वित्त मंत्री डॉक्टर निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में होने वाली जीएसटी परिषद की बैठक में इस मांग को रखने की बात की है। बता दें, इसके अलावा मौजूदा वैश्विक महामारी के मद्देनजर केंद्र सरकार के समक्ष कई अन्य मांगों को भी रखने की तैयारी है। धन्यवाद।